दोस्तों मार्केट में कही सारे ब्राइंड एवलेवल है बीयर्ड और मुस्टेक को उगाने के लिए घनी करने के लिए उनकी डैंसिटी बढ़ाने के लिए और जैसे कि उस तरह है बीर्ड हो है दाड़ी वाला इसे बहुत सारे ब्राइंड है और वह कहीं महंगे आज मैं उन बहुत सिंपल इसकी जो इंग्रिटेंट लगेंगे इसमें जो जो प्रोड़क लगेंगे वह है जो कि 100% नैचरल है और मुझसे कहीं लोगों ने कहा था में दौ महीने पेले बना सकता था बट मैंने पेले इस जो प्रयोग है इस को मैंने अपने आप पे टेस्ट करा उसी क आप देख सकते हैं कि मेरी जो लगातर वीडियो आ रही उसमें मेरी जो दाड़े मूचे लगातार वो डेंसिटी बढ़ रही है क्योंकि मैंने इसका यूस करा है और मुझे फर्क पड़ा है साथ मैंने कई दोस्तों को भी बताया था तो उनको भी फर्क पड़ा है इसलिए आज ही बताऊंगा आपको कि होम मेड वियर्ड और मुस्टेक बढ़ाने के लिए केसे आप बना सकते हैं यह बहुत ही सिंपल इसके लिए सिंपल इंग्रिडेंट की जरवत है सबसे पहले आपको कोकोनेट ऑईल की जरवत पड़ेगी देखे मैं किसी ब्राइंड के बाद कर रहा हूं मैं प्योरिटी की बात कर रहा हूं नेचरल की आप कुछ भी ला सकते हैं कोई सा भी ब्रांड ला सकते बद ध्यान रखे कि वह नेचरल हो तो सबसे पहले हैं कोकोनेट ऑईल का है हमारे पास विटामिन ए के कैपसूल है क्योंकि मार्केट में इजली अविलेव मेरे पास एक हरबल ऑईल है हेर के लिए यह दिविकेश तेम आप चाहे तो कोई सा भी हरबल यूज़ कर सकते हैं बद ध्यान रखे कि 100% नैचरल हरबल हो साथ में जो उसके अंदर इंग्रीडियेंट हो हरबल जड़ी बूटी है वह भी नैचरल हो और काम आए तो हमें सब सबसे पहले महीड को क्यु खमच इसे हैं को हैं जो फेट जाथ शर्वार चेरण से जते हैं इसके एक महींद के अरट में आर। वह उसमें दूसरे कुछ केमिकल मिले रहे जिससे उनकी एज बढ़ जाती है मैं 4 से 5 चामच ले रहा हूँ आप आपकी कंसिस्टेंसी के एकोर्डिक ले सकते हैं इसके बाद आप आलवांड डॉय उसकर सकते हैं नहीं है तो भी चलेगा कोई दिक्कत नहीं तो तीन चार पात छे साथ नो तस करीबन दस बूंद के आसपास आप डाल सकते हैं नेक्स्ट हमेंसे जरूरत है बहुत इंपोर्टेंट वह हर्बल ऑई जड़ी बूटियों का तेल जो हम बालों के लिए उसकर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे आपने देखा होगा जड़ी बूटियों की बालों के लिए अच्छा है तो हम करीबर एक चम्मच यूज़ करेंगे बस और साथ में हम एक विटामिन ए का कैप्सूल लेंगे यह मार्केट में इसली अगलेवन मिल जाता है आप कि देखें कि विटामिन ए का ओई हंड़ेट परसेंट विटामिन ए आपको एक ही कैप्सूल यूज़ करना है तो हमने इस ओईल के अंदर कोकोनट ओई पाच से छे चमच मिला है दस बुन के आसपास बादम तेल मिला है एक चमची आसपास केश कांती तेल मिला है केश तेल मिला है केश कांती नहीं केश तेल हर्बल है और अलुवेरा हम यूज़ करेंगे बाल में तो यह तैयार है यह आपका एक वीग चलेगा ठीक है एक वीग इसलिए यूज़ करना है क्योंकि हमें जित्ता जरुवत है इतना ही बना है ज्यादा बनाने से कोई मतलब नहीं घटा रहेगा और यह एक तो इस ओयल को अच्छे से खिलाना है अब इसका यूज़ करने का ताइका सबसे पहले आप यह रात को लगाना आप चाहें तो सुबह भी लगा सकते कोई दिक्कत नहाने के बार में जनरल इसको सुबह और शांप दोनों लगाता था सुबह जब नहाता था उसके बाद में इस जेल का रिव्यूबल में दे चुका हूँ यह क्या कर देगा आपकी स्कीन के पी एच लेवन को बेलेंस करेंगा आपकी पूरी मुस्टेट और पे भी लगा लीजिए आप इसको मालिश करेंगे एक मिनीट के अंदर अंदर आपकी स्कीन पूरी एब्सॉप कर लेगी उ तो इस तरह से आप यूज कर सकते मेलोना अश्युक्रि लेसको झीकट नहीं है rural सब्सक्राइब को मिलें तो विटामीनी का अगर आपको नहीं मिले तो भी चलेगा विटामीनी बादम उइल में मिल जाता है इसलिए हम इसलिए उसका करते है क्योंकि इसके अंदर omega 3 होता है fatty acid होता है unsaturated fatty acid vitamins and minerals भी इसमें कई होते हैं इसमें 22 तरह की जड़ी बूटिया है इसका भी रिवीट दिया है जो की hair की growth के लिव फॉलिक को स्ट्रॉंग करता है और hair की density बढ़ाता है जिनको thinning प्रॉबलम में उनको भी श्ट्रॉंग करता है और यह जो ऑईल है केवल आप mustak या दाड़ी में नहीं लगा सकते है आप चाहे तो अपने hair में भी लगा सकते कोई दिक्कत नहीं है मेल फीमेल दोनों इससे यह नहीं कि आप लड़किया लगा लेगी तो उनकी दाड़ी को जाएगी ऐसा कुछ नहीं है जिनकी skin dry है वो भी इसको यूज कर सकते है गर्मियों में रात को करें मुस्टेक के लिए में तो सूबे और शाम दोनों करता हूँ क्योंकि हम लगा रहे हैं बट यहां दाड़ियों पे और मुस्टेक पे केवल ओय लगा रहे हैं और कुछ मिनिटों में ही एब्सोर्ब हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप फिर भी लगाना चाहते है जिनको ज़्यादा स्वैट आता है जिनकी स्किन बहुत ओयली है तो वो रात को यूज करें अप एक मन तक कंसिस्टेंसी बना के इसका यूज करेंगे तो निट्रिशन प्रोवाइट करना बहुत जरूरी है हम एक्स्टरनली तो अच्छे से केर कर रहें लेकिन हम जब तक इंटरनली केर नहीं करेंगे तब तक कोई भी आपके बाल नहीं हुआ सकते चाहें वो सीर के हो या दाड़ी के हो आपको एक चीज का बहुत अच्छे से ध का दिखाल सके वो है आपके हार्मोन का बैलेंस ठीकेर और वह है एकचि एच जी यह चाहें आपके पालों की ग्रोफिय यह हो या ले के सब ही अच्छे होंगे उसके इस शुरू करा हूब एक यह है तो आपको फाइदा होगा, तो अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज इसको लाइक करें, जो चाहते हैं जिनके बियर्ट हुगे, क्योंकि आजकल रणविर सिंग और विराट कोली ने यसा जमाना लाया है, जिसमें हर कोई एक तरह से ट्रेंड बन गया है कि दाड़ी मूद चाहिए, और लड़के तो कुछ जादे ही परिशान है, जिनके नहीं उगरी, एक समय था, सब चिकने रहते थे, बेंट शेवड रहते थे, बट आप सभी कोई रणविर सिंग बनना है, तो अगर आप इसका यूस करेंगे, तो वाकई आपको फाइदा हो तो आप नीशे कमेंट करें, नेक्स हेंड़ी वीडियो के साथ में जल्दी होगा तक तक लिए बाग है, ठाक्यों बजाएँ